दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। सबसे पहली खबर, कोरोना वैक्सीन नहीं लगवाने वालों की सूची बनवा रही है बिहार सरकार। जी हां, कोरोना महामारी से निपटने के लिए बनाई कोरोना वैक्सीन को लेकर पूरे देश में तरह तरह की भ्रांतियां फैली है। इसका सबसे ज्यादा प्रभाव ग्रामीण क्षेत्र में देखने को मिला है। अफवाहों के चलते लोग वैक्सीन नहीं लगवा रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की टीम इन लोगों के गाँवों में वैक्सीन लगवाने के लिए जाती है तो उन्हें उल्टे पाँव ही लौटना पड़ता है। वैक्सीन न लगवाने के कारण कोरोना महामारी का खतरा बढ़ता जा रहा है। इसको लेकर बिहार सरकार सख्त हो गई है। बिहार सरकार ने ऐसे लोगों की सूची तैयार करने को कहा है जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई है। कई जगहों पर तो शिक्षकों और रसोई ने भी टीका नहीं लिया है। ऐसे लोगों के खिलाफ विभाग गंभीर है। इसके लिए टीका नहीं लेने वाले लोगों की सूची मंगाई गई है। अगली बड़ी खबर, एम्स और पटना सिटी रूट पर इलेक्ट्रिक बस सेवा शुरू, सुबह छह बजे से चार फेरे लगाएगी। जी हां, कारगिल चौक से गुरुवार की सुबह छह बजे एम्स और पटना सिटी रूट की इलेक्ट्रिक बस सेवा शुरू हो गई। हालांकि सुबह का समय और कम लोगों को पटना सिटी रूट पर इलेक्ट्रिक बस की सेवा की शुरुआत होने की जानकारी के कारण इसे केवल छह यात्री ही मिल पाए हैं। दोनों बसों की टाइम टेबल की बात करें तो दोनों रूट की बस हर दिन चार ट्रिप करेगी। ट्रिप एक सुबह छह बजे कारगिल चौक से शुरू होगी, जो सुबह साढ़े सात बजे पटना सिटी या एम्स पहुंचकर खत्म करेगी। फिर पंद्रह मिनट बाद सुबह सात बजकर पैंतालीस मिनट वहां से वापस चलेगी, जो सुबह नौ बजकर पैंतालीस मिनट में कारगिल चौक पहुंचेगी। कारगिल चौक से सुबह साढ़े नौ बजे दूसरी ट्रिप शुरू होगी, जो दोपहर ग्यारह बजे पटना साहिब रेलवे स्टेशन या एम्स अस्पताल के पास पूरी होगी और वहां से ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट में यह चलेगी तो वापस दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट में कारगिल चौक पहुंचेगी। पैंतालीस मिनट बाद दोपहर डेढ़ बजे फिर कारगिल चौक से बस की तीसरी ट्रिप शुरू होगी, जो दोपहर तीन बजे एम्स या पटना साहिब स्टेशन और तीन बजकर पंद्रह मिनट वापस चलने पर शाम चार बजकर पैंतालीस मिनट में कारगिल पहुंचेगी। शाम पाँच बजे कारगिल से चौथी और आखिरी ट्रिप शुरू होगी, जो शाम साढ़े छः बजे एम्स या पटना साहिब स्टेशन और शाम छः बजकर पैंतालीस मिनट वहां से वापस चलकर रात साढ़े आठ बजे कारगिल पहुंचेगी। अगली बड़ी खबर, राज्य में जुलाई में स्कूल खोलने से पहले की हो रही है तैयारी। जी हां, शिक्षा विभाग ने जुलाई महीने में स्कूल खोलने से पहले प्रदेश के सभी तरह के सरकारी एवं निजी स्कूल के बच्चों की सुरक्षा संबंधी जवाबदेही को तय करने के लिए एक उच्च स्तरीय समिति गठित की है। माध्यमिक शिक्षा निदेशक गिरिवर दयाल सिंह की अध्यक्षता में गठित इस समिति में शिक्षा विभाग के छह अन्य विशेष पदाधिकारी हैं। यह समिति स्कूलों की प्रबंध समितियों के लिए दायित्वों का निर्धारण करेगी। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग ने यह समिति भारत सरकार के स्कूल शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की तरफ से जारी विशेष गाइडलाइन के तहत गठित की है। शिक्षा विभाग की यह उच्च स्तरीय समिति तय करेगी कि प्रदेश के राजकीय राज्यकृत, अनुदानित और निजी स्कूलों में गठित प्रबंधन समिति को बच्चों की सुरक्षा के संबंध में जरूरी दायित्व निर्धारित करेगी। दरअसल कोविड महामारी के दौर में इन सभी विद्यालय प्रबंधन समितियों को इस कार्य के लिए जवाबदेह बनाया जाएगा। अगली बड़ी खबर, सीबीएसई बारहवीं के नतीजे 31 जुलाई तक आएंगे। जी हां, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड ने गुरुवार को घोषणा की है कि कक्षा दसवीं और बारहवीं की परिणाम क्रमशः 20 जुलाई और 31 जुलाई तक घोषित कर दिए जाएंगे। इससे पहले दिन में सरकार ने सुप्रीम कोर्ट को बताया कि सीबीएसई बारहवीं के नतीजे दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा में छात्रों के प्रदर्शन के आधार पर घोषित किए जाएंगे। इसके लिए क्रमशः तीस अनुपात तीस अनुपात चालीस का फॉर्मूला अपनाया जाएगा। अगली बड़ी खबर, डीएल परमिट की वैधता अब सितंबर तक। जी हाँ, कोरोना को देखते हुए केंद्र सरकार ने ड्राइविंग लाइसेंस, परमिट व वाहनों के दूसरे दस्तावेज की वैधता 30 सितंबर तक बढ़ा दी है। मंत्रालय ने कहा कि 1 फरवरी से समाप्त हो चुके दस्तावेजों को 30 सितंबर तक वैध माना जाएगा। हालांकि वाहन मालिकों को बीमा नवीकरण कराने की छूट नहीं दी गई है। अगली बड़ी खबर, पटना पुलिस की वर्दी में छिपा रहेगा कैमरा। जी हां, खाकी में अब तीसरे आंख भी छिपी होगी, यानी आने वाले दिनों में पटना पुलिस के अफसरों की वर्दी में कैमरा सेट होगा। इसका नाम बॉडी वॉर्न कैमरा है। इस कैमरे को यातायात पुलिस में तैनात अफसर व छापेमारी व अन्य कामों में जाने वाले जवान लगा सकते हैं। आपको बता दें कि फिलहाल राजस्थान, दिल्ली, हैदराबाद व अन्य राज्यों की पुलिस बॉडी वॉर्न कैमरे को इस्तेमाल कर रही है। पटना के एसएसपी उपेंद्र शर्मा ने इस कैमरे को उपलब्ध करवाने को लेकर पुलिस मुख्यालय को एक प्रस्ताव भेजा है। हाल के दिनों में बिहार में पुलिस आधुनिकीकरण को लेकर कई काम हुए हैं। लग्जरी गाड़ियां भी खरीदी गई है। और वैक्सीन लगाने में बिहार बना देश का नंबर वन राज्य। एक दिन में छह लाख बासठ हजार पाँच सौ सात लोगों का हुआ टीकाकरण, सरकार ने किया दावा, यह संख्या सभी राज्यों से ज्यादा। जी हां, बिहार सरकार ने दावा किया है कि पिछले 24 घंटे में सबसे ज्यादा टीका देने का रिकॉर्ड बिहार ने बनाया है। बिहार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि बिहार जहां संक्रमण दर में देश में सबसे नीचे है, वहीं एक दिन में सर्वाधिक टीकाकरण करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। स्वास्थ्य विभाग टीकाकरण तेज गति से कर रहा है। स्वास्थ्य विभाग की यह बड़ी उपलब्धि है कि 24 घंटे में रिकॉर्ड छह लाख बासठ हजार पाँच सौ सात लोगों को टीका देकर सभी राज्यों से आगे रहा। बड़ी खबर, बिहार में कोरोना वैक्सीनेशन के लिए आधार कार्ड, राशन कार्ड और डीएल के साथ आठ प्रमाण पत्र को मिली मंजूरी। जी हां, कोरोना वैक्सीनेशन के लिए अब लोगों को नई सुविधा दी गई है। स्वास्थ्य विभाग ने केवल आधार कार्ड के आधार पर टीका लेने की बाध्यता दूर कर फोटो युक्त अन्य आठ प्रमाण पत्र को भी मंजूरी दी है। इसमें अब आधार कार्ड नहीं रहने वाले लाभुकों को टीका लेने में कोई परेशानी नहीं होगी। मिली जानकारी के अनुसार कोरोना टीकाकरण अभियान को गति देने एवं अधिक से अधिक लोगों को टीका लगाने के लिए सरकार ने पूर्व के आदेश में यह संशोधन किया है। दूसरी ओर अब नए दिशा निर्देश के अनुसार विदेश जाने वाले लोगों को 28 दिन के बाद ही कोविशील्ड की दूसरी डोज दी जा सकेगी, जबकि कोविशील्ड की दूसरी डोज के लिए फिलहाल 12 से 16 सप्ताह के बीच देने का निर्देश है। आपको बता दें कि टीकाकरण के लिए आधार कार्ड के अलावे लाभुक अपना ration card, voter ID, driving licence, PAN card, passport, pension passbook, NPR smart card तथा दिव्यांगता प्रमाण पत्र की मदद ले सकते हैं। सरकार एवं विभाग ने इसकी अनुमति प्रदान कर दी है। अगली बड़ी खबर, मगध यूनिवर्सिटी ने शुरू की पीजी में एडमिशन की प्रक्रिया, 30 जून तक यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर कर सकते हैं आवेदन। जी हाँ, कोविड 19 महामारी की दूसरी लहर के कमजोर पड़ रहे कदम के साथ ही मगध यूनिवर्सिटी बोधगया ने पीजी में एडमिशन लेने के लिए ऑनलाइन प्रक्रिया शुरू कर दी है। इस बाबत यूनिवर्सिटी की ओर से विधिवत नोटिस जारी किया गया है। एडमिशन के लिए फॉर्म को भरे जाने की प्रक्रिया कल से शुरू हो गई है। विद्यार्थी 30 जून तक यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पर आवेदन जमा कर सकते हैं। साथ ही आपको बता दें कि वोकेशनल व प्रोफेशनल कोर्स में नामांकन के लिए छात्र 25 जून तक आवेदन जमा कर सकते हैं। यह प्रक्रिया ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों में उपलब्ध है। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब बाढ़ का संकट, भारी बारिश के कारण चंपारण और मिथिलांचल में हालात बिगड़े। जी हाँ, कोरोना की दूसरी लहर थमने के बाद बिहार में अब बाढ़ का संकट गहरा गया है। नेपाल और बिहार में पिछले 48 घंटे से हो रही भारी बारिश की वजह से सुबह में हालात बिगड़ गए हैं। चंपारण और मिथिलांचल के इलाकों में बाढ़ का खतरा बढ़ गया है। नेपाल से आने वाली नदियों में चंपारण में अभी से तबाही मचाना शुरू कर दी है। बाढ़ की वजह से पूर्वी और पश्चिमी चंपारण, गोपालगंज, सारण, वैशाली, मुजफ्फरपुर, दरभंगा, मधुबनी, Begusarai और खगड़िया जिले में लोग प्रभावित हो रहे हैं। दूसरी तरफ पिछले तीन दिनों से उत्तर बिहार में जारी है बारिश का कहर, कई इलाकों में छाया बाढ़ का खतरा, नदियों का बढ़ा जलस्तर। जी हां, पिछले तीन दिनों से उत्तर बिहार में बारिश का कहर जारी है, इसके कारण बाढ़ का खतरा बढ़ गया है। मिथिलांचल के कमला बलान, जीवाच और कोसी में पानी काफी तेजी से बढ़ रहा है। वहीं वाल्मीकि बराज से गुरुवार सुबह फिर से पानी छोड़ा गया है। गुरुवार को दो लाख अस्सी हजार क्यूसेक पानी छोड़ा गया है। दूसरी ओर मोतिहारी जिले के सुगौली और अरेराज में बाढ़ तबाही मचाने लगा है। तो वहीं गोपालगंज में गंडक नदी लाल निशान से 177 सेंटीमीटर ऊपर बह रही है। आपको बता दें कि बिहार में नदियों का जलस्तर लगातार बढ़ता जा रहा है, जिससे कई अन्य गांवों में पानी प्रवेश करने की संभावना बढ़ गई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में बारिश का कहर, पटना सहित 11 जिलों के लिए रेड अलर्ट जारी। जाने आपके जिले में कैसा रहेगा मौसम। जी हां, बिहार में सभी जिलों में बारिश से नदियों का जलस्तर बढ़ना शुरू हो गया है। मौसम विभाग ने अगले तीन दिन तक राज्य के 11 जिलों के लिए भारी बारिश का रेड अलर्ट जारी किया है। तेरह जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट और अन्य के लिए येलो अलर्ट जारी किया है। साथ ही लोगों को खुले स्थान, मैदान, आम और लीची के बगानों में नहीं रहने की अपील की जारी की है। यहाँ पर बिजली गिरने की आशंका है। रेड अलर्ट वाले जिलों में उत्तर पश्चिम बिहार के पश्चिमी चंपारण, सिवान, सारण, पूर्वी चंपारण और गोपालगंज के अलावा दक्षिण मध्य बिहार के पटना, Gaya, नालंदा, Nawada, Begusarai और लखीसराय शामिल है। यहाँ मेघ गर्जन, वज्रपात के साथ अत्यधिक बारिश की आशंका है। इस वजह से लोगों से घर से कम निकलने की अपील की गई है। वहीं दूसरी तरफ मौसम विभाग के अनुसार दक्षिण पश्चिम बिहार और दक्षिण पूर्व बिहार के जिलों के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है। इन जिलों में बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, जहानाबाद, अरवल, कटिहार, भागलपुर, बांका, जमुई, मुंगेर और खगड़िया में सचेत रहने की हिदायत दी गई है। अगली बड़ी खबर, पशुपति पारस बने एलजेपी के नए अध्यक्ष, राष्ट्रीय कार्यकारिणी ने लगाई मुहर, नहीं पहुंचे प्रिंस राज। चिराग पासवान को बेदखल कर चाचा पशुपति कुमार पारस लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष चुन लिए गए हैं। गुरुवार को बुलाई गई राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में उनके निर्वाचन पर मुहर लगा दी गई है। पूर्व सांसद सूरजभान सिंह के निजी आवास पर बैठक का आयोजन हुआ। इससे पहले पशुपति पारस ने अध्यक्ष पद के लिए अपना नामांकन दाखिल किया। उनके साथ चंदन, वीणा और केसर जैसे नेता नजर आए, लेकिन प्रिंस राज नहीं पहुंचे। तीन बजे तक किसी अन्य का नामांकन नहीं होने से पशुपति पारस अध्यक्ष बनाए गए।